नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ग्रामीणों को मिलेगा प्रॉपर्टी कार्ड। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रविवार 11 अक्टूबर को स्वामित्व योजना के तहत प्रॉपर्टी कार्ड का वितरण करेंगे। इस बात की जानकारी प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से दी गई। इस योजना के तहत ग्रामीणों को अपनी संपत्ति का उपयोग वित्तीय संपत्ति के रूप में करना बताया जाता है। प्रधानमंत्री का कार्यक्रम सुबह 11 बजे शुरू होगा। इस मौके पर pm modi कई लाभुकों से बात भी करेंगे। बता दें कि पंचायती राज मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर भी इस अवसर पर मौजूद रहेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस वर्ष अप्रैल माह में स्वामित्व योजना की शुरुआत की थी, जिसके तहत प्रॉपर्टी कार्ड का वितरण किया जा रहा है। झारखंड मौसम विभाग के पूर्वानुमान में बताया गया है कि राज्य में अगले 10 दिनों तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होती रहेगी। कई इलाकों में वज्रपात की भी संभावना है। बता दें कि पिछले 24 घंटा के दौरान राज्य में मानसून की स्थिति कमजोर रही है। कुछ जिलों में हल्के से मध्य दर्ज की और कहीं भारी बारिश भी हुई। मौसम को देखते हुए किसानों को सलाह दी गई है कि पके हुए फसलों की कटाई नहीं करनी चाहिए। झारखंड में 31 अक्टूबर तक नहीं खुलेंगे स्कूल। झारखंड की hemant Soren सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि अभी वह स्कूल कॉलेज खोलने के मूड में नहीं है। हालांकि केंद्र सरकार ने कहा है कि स्कूलों को क्रमबद्ध तरीके से ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए ताकि बच्चे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए स्कूल में क्लास कर सके। बता दें कि झारखंड सरकार ने कहा है कि अभी छात्रों को स्कूल बुलाना ठीक नहीं है। कब से स्कूल खोले जाएंगे इस पर गहन विमर्श जारी है। सरकार ने कहा था कि छात्रों की जान को खतरे में डालना उचित नहीं होगा। राज्य सरकार ने अभिभावकों और शिक्षा जगत के लोगों से राय लेने के बाद स्कूल को 31 अक्टूबर 2020 तक नहीं खोलने का फैसला किया है। झारखंड में सात सौ अड़सठ नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 314, बोकारो 48, चतरा 5, देवघर 7, धनबाद 41, dumka 3, पूर्वी सिंहभूम 103, गढ़वा 26, गिरिडीह 10, गोड्डा 37, गुमला 19, हजारीबाग 15, जामताड़ा 16, खूंटी 35, कोडरमा 4, लातेहार 6, लोहरदगा 12, पाकुड़ 1, पलामू 7, रामगढ़ 10, साहिबगंज 5, सरायकेला 19, सिमडेगा 6, पश्चिमी सिंहभूम से 19 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या इक्यानवे हजार दो सौ चौवन है, जबकि इक्यासी हजार छह सौ चौवन लोग स्वस्थ हुए और सात सौ इक्यासी की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या उनहत्तर लाख सतहत्तर हजार आठ है, जबकि उनसठ लाख पचासी हजार पाँच सौ पाँच लोग स्वस्थ हुए और एक लाख सात हजार चार सौ पचास की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस तिहत्तर हजार दो सौ बीस मिले हैं, जबकि बयासी हजार दो सौ उनतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में शुक्रवार को छह लोगों की मौत हुई, जो बोकारो, धनबाद, पूर्वी सिंहभूम से एक एक, जबकि रांची से तीन मरीज की मौत हुई है। शुक्रवार को ग्यारह सौ अंठावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: बोकारो तीन सौ इकहत्तर, चतरा एक सौ इक्कीस, देवघर अंठानवे, धनबाद चार सौ छियासी, dumka एक सौ इक्यानवे, पूर्वी सिंहभूम सोलह सौ पचासी, गढ़वा एक सौ सत्ताईस, गिरिडीह एक सौ चौबीस, गोड्डा एक सौ सात, गुमला दो सौ छब्बीस, जामताड़ा निन्यानवे, हजारीबाग तीन सौ अठहत्तर, खूंटी दो सौ अंठावन, कोडरमा एक सौ इकहत्तर, लातेहार एक सौ बयासी, लोहरदगा दो सौ उनसठ, पाकुड़ छियासी, पलामू पंचानवे, रामगढ़ एक सौ साठ, रांची सत्ताईस सौ बावन, साहेबगंज साठ, सरायकेला तीन सौ उनसठ। प्लस टू स्कूल के साथ आठवीं तक के सिलेबस में होगी चालीस फीसदी की कटौती। झारखंड के सरकारी स्कूलों का संशोधित सिलेबस मुख्यमंत्री hemant Soren की मंजूरी के बाद जारी होगा। सिलेबस कटौती के प्रस्ताव पर सरकार का अप्रूवल होना जरूरी है। बता दें कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो अस्वस्थ हैं और अस्पताल में भर्ती हैं। ऐसे में स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग चालीस फीसदी सिलेबस कटौती का प्रस्ताव मुख्यमंत्री के पास भेजेगा। मुख्यमंत्री की सहमति के बाद इसे जारी कर दिया जाएगा। हाई स्कूल के साथ साथ आठवीं तक के सिलेबस में भी चालीस फीसदी की कटौती की जाएगी। शिक्षा मंत्री के स्वस्थ होने की कामना लेकर मां छिन्नमस्तिका दरबार पहुंचे कृषि मंत्री। प्रदेश के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो पिछले कई दिनों से बीमार चल रहे हैं। उनके शीघ्र स्वस्थ होने की कामना लेकर सूबे के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख शुक्रवार को रजरप्पा मां छिन्नमस्तिका के दरबार पहुंचे। उनके साथ शिक्षा मंत्री के पुत्र राजू महतो भी थे। दोनों ने एक साथ मिलकर मां छिन्नमस्तिका के आगे मस्तक झुकाया। बता दें कि यहां उन्होंने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के जल्द स्वस्थ होने की मन्नत मांगी है। रघुवर दास पहुंचे बाबा मंदिर। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास शुक्रवार को बाबा मंदिर पहुंचे। उन्होंने विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की और बाबा भोलेनाथ के दर्शन किए। इसके बाद पुजारियों से मिलकर उनकी बातें भी सुनी। बता दें कि मौके पर देवघर के विधायक नारायण दास और पूर्व श्रम नियोजन मंत्री राज परिवार भी मौजूद थे। श्री दास ने कहा कि झारखंड की मंगल कामना के लिए उन्होंने बाबा भोलेनाथ से कामना की है। रिम्स में लापरवाही से मौत के मामले में कड़ी कार्रवाई करे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने अखबार हिंदुस्तान में रिम्स में पानी मांगते मांगते मर गई कोरोना मरीज शीर्षक से प्रकाशित खबर पर शुक्रवार को कड़ा संज्ञान लिया है। मामले को गंभीरता से लेते हुए मुख्यमंत्री ने रिम्स के कोविड वार्ड के इस मामले में स्वास्थ्य मंत्री को जांच कर दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने को कहा है। बता दें कि मुख्यमंत्री को जानकारी मिली कि रांची के पिठोरिया स्थित हेसा पीढ़ी गांव निवासी एक महिला के पेट में तेज दर्द की शिकायत के बाद रिम्स में भर्ती कराया गया था, जहां जांच के क्रम में वह कोरोना संक्रमित पाई गई और उसे कोविड वार्ड में भर्ती किया गया था, जहां उसकी मौत हो गई। राज्य में प्रतिबंध के बावजूद गुटखा और तंबाकू जनित पदार्थों की हो रही बिक्री पर हाई कोर्ट ने शुक्रवार को नाराजगी जाहिर की है। एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और डॉक्टर सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने कहा कि गुटखा की बिक्री खुलेआम हो रही है, हर गली मोहल्ले में यह आसानी से उपलब्ध है। सरकार जब कानून का पालन नहीं करा सकती तो ऐसा कानून बनाती ही क्यों है? आखिर सरकार की कौन सी लाचारी है कि गुटखा के परिवहन, निर्माण और बिक्री पर रोक के बावजूद यहां गुटखा पहुंच रहे हैं और इसकी बिक्री हो रही है।
लालू प्रसाद यादव को जमानत मिली। संयुक्त बिहार के मुख्यमंत्री रहे चारा घोटाला मामले के सजायाफ्ता लालू प्रसाद को झारखंड हाई कोर्ट से जमानत तो मिल गई है, लेकिन उन्हें राहत नहीं मिली है। जमानत मिलने के बावजूद वह अभी जेल में ही रहेंगे। बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में अपनी पार्टी राष्ट्रीय जनता दल के लिए प्रचार नहीं कर पाएंगे। बता दें कि रांची स्थित झारखंड हाई कोर्ट ने चाईबासा कोषागार से फर्जी दस्तावेज के आधार पर करोड़ों रुपए की निकासी के मामले में उन्हें शुक्रवार को जस्टिस आरपीएस कुमार सिन्हा की अदालत ने जमानत दे दी है। पश्चिमी सिंहभूम में महिलाओं के लिए सखी वन स्टॉप सेंटर। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिला में यौन हिंसा, घरेलू हिंसा या आपराधिक घटनाओं के शिकार युवतियों एवं महिलाओं को भटकना नहीं पड़ेगा। जिला के सदर अस्पताल में जिला समाज कल्याण विभाग की ओर से सखी वन स्टॉप सेंटर का संचालन किया जा रहा है, जिसमें उन्हें शरण मिलेगी। बता दें कि यहां आपराधिक हिंसा की शिकार महिलाओं को जिला प्रशासन की ओर से 24 घंटा में सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। दुर्गा पूजा के मौके पर सरकारी दिशा निर्देशों का हो सख्ती से पालन। पलामू उपायुक्त। पलामू जिला के विभिन्न प्रखंडों में दुर्गा पूजा के दौरान सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देश का पालन कराना सुनिश्चित किया जाए। यह निर्देश उपायुक्त शशि रंजन ने दिया है। वे शुक्रवार को स्थानीय एनआईसी सभागार में पुलिस अधीक्षकों के साथ संयुक्त रूप से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जिला के अनुमंडल पदाधिकारी, अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी, प्रखंड विकास पदाधिकारी व अंचल अधिकारियों के साथ पूजा तैयारी की समीक्षा कर रहे थे। स्मार्ट सिटी रांची में 24 घंटा मिलेगा पानी। स्मार्ट सिटी रांची में लोगों को 24 घंटा निर्बाध पानी मिलेगा और पानी की एक बूंद बर्बाद भी नहीं होगी। जल आपूर्ति के हर घर तक दो तरह की पाइपलाइन पहुंचाई जा रही है। एक वो जो शुद्ध पानी के पूर्ति करेगी, दूसरे वो जिससे निकालने वाले पानी का बागवानी, गाड़ियों धोने आदि में इस्तेमाल किया जाएगा। झारखंड में 25 लाख लोगों की हो चुकी कोरोना जांच, पड़ोसी राज्यों से जांच में आगे। झारखंड में कोरोना जांच का आंकड़ा अब 25 लाख के पार हो गया है। यहां पर अब तक पच्चीस लाख छः हजार छः सौ तिरसठ लोगों की कोरोना जांच हो चुकी है। राज्य में 1 सितंबर तक 10 लाख की आबादी पर पच्चीस हजार तीन सौ निन्यानवे लोगों की ही जांच हुई थी। एक माह में यह आंकड़ा छियासठ हजार से पार हो गया है। मानसिक रोगियों की पहचान के लिए 10 से 17 अक्टूबर तक अभियान। झारखंड में मानसिक रोगियों की पहचान के लिए सरकार राज्य भर में अभियान चलाएगी। स्टेट एनसीडी सेल के नोडल अफसर डॉक्टर एल आर पाठक ने बताया कि शनिवार को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर सघन मानसिक स्वास्थ्य जांच अभियान की शुरुआत की जाएगी। इसके तहत मानसिक रोगियों की पहचान कर उपचार की व्यवस्था भी सुनिश्चित कराई जाएगी।
गढ़वा के हीरामन ने 12 साल में बनाया कोरवा भाषा शब्दकोश। गढ़वा के रंका थाना क्षेत्र के सुदूरवर्ती सिंजो गांव निवासी 35 साल के हीरामन कोरवा ने कोरवा भाषा का शब्दकोश तैयार किया है। वे बीते 12 साल से इसके लिए प्रयासरत थे। बता दें कि शब्दकोश बन जाने से कोरवा भाषा को सुरक्षित और समृद्ध करने में मदद मिलेगी। बेतला नेशनल पार्क खोलने की तैयारी। छह माह से बंद बेतला नेशनल पार्क और पलामू बाघ अभयारण्य को खोलने की तैयारी की जा रही है। काफ़ी संख्या में पर्यटक मायूस होकर लौट रहे हैं। अच्छी बारिश के कारण पार्क की खूबसूरती में इजाफा हुआ है। चिंता की बात यह है कि लॉकडाउन के दौरान पीटीआर में एक बार भी बाघ नहीं दिखा है। दूसरी ओर पीटीआर में अन्य वन्यजीव सुकून मनाते देखे जा रहे हैं। दुष्कर्म के मामले में आठवें स्थान पर झारखंड। आबादी के मामले में भले ही झारखंड देश में तेरहवें स्थान पर है, लेकिन दुष्कर्म के मामले में यह अपने पड़ोसी राज्यों से काफ़ी आगे है। एनसीआरबी की रिपोर्ट के अनुसार दुष्कर्म के मामले में झारखंड देश में आठवें स्थान पर है। बता दें कि साल 2019 के एनसीआरबी के आंकड़ों के लिहाजे से झारखंड में साल 2019 में दुष्कर्म की 1416 घटनाएं दर्ज हुई। साहेबगंज के नए डीसी रामनिवास यादव ने संभाला पदभार। साहेबगंज के नए उपायुक्त के रूप में रामनिवास यादव ने अपना योगदान शुक्रवार को दिया। उन्होंने उपायुक्त चितरंजन कुमार से जिला के ट्रेजरी, निबंधन, मुद्रांक एवं गोपनीय शाखा का पदभार लिया। सर्वप्रथम नवनियुक्त उपायुक्त ने उपायुक्त कक्ष में उपस्थित सभी पदाधिकारियों से परिचय प्राप्त किया। किसान सम्मेलन को लेकर कांग्रेस की तैयारी पूरी। केंद्र सरकार की ओर से लाए गए नए कृषि कानूनों के खिलाफ कांग्रेस पार्टी के आह्वान पर 10 अक्टूबर को देश भर में किसान सम्मेलन आयोजन किया जाएगा। इस क्रम में राजधानी रांची में भी शारीरिक दूरी के साथ किसान सम्मेलन आयोजन करने की सभी तैयारी पूरी कर ली गई है। बता दें कि प्रदेश अध्यक्ष सह वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई बैठक में किसान सम्मेलन को लेकर आवश्यक तैयारी को अंतिम रूप दिया गया। झारखंड में tribal institute of generic research centre खोलने की मांग, सांसद संजय। रांची के सांसद संजय सेठ ने शुक्रवार को दिल्ली में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन से मिलकर झारखंड में स्वास्थ्य सेवाओं के विस्तार को लेकर बैठक की। बैठक में सेठ ने रिम्स सहित राज्य की स्वास्थ्य व्यवस्था पर विस्तार पूर्वक चर्चा की और उन्होंने स्वास्थ्य संबंधी कुछ मांगों को केंद्रीय मंत्री के समक्ष रखा। सेठ ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से मिलकर झारखंड में tribal institute of generic research centre खोलने की मांग रखी है। उन्होंने कहा कि रिम्स को एम्स की देखरेख में राष्ट्रीय स्तर की सुविधा प्रदान की जाए।
शिक्षकों को प्रोन्नति नहीं मिली तो कोर्ट जाएगा संघ। झारखंड प्रारंभिक शिक्षक संघ प्रदेश कमेटी के महासचिव बलजीत कुमार सिंह के नेतृत्व में सात सदस्यों का शिष्टमंडल प्राथमिक शिक्षा निदेशक भुवनेश कुमार सिंह से शुक्रवार को मिला। संघ ने निदेशक के समक्ष शिक्षकों से जुड़े मसले रखे। संघ ने शिष्टमंडल ग्रेड चार में प्रोन्नति विसंगति के साथ पंद्रह सोलह में सीधी नियुक्ति से नियुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों को पाँच वर्ष पूरा होने के फलस्वरूप प्रधानाध्यापकों के पदों को भरने की मांग की। दुर्गोत्सव में पंडाल का पट बंद कर पूजा करना स्वीकार नहीं। रांची जिला दुर्गा पूजा समिति से संबद्ध पूजा आयोजकों ने सरकार से जारी गाइडलाइन में संशोधन की मांग की है। उनका कहना है कि कोरोना काल में संक्रमण मुक्त स्थिति बनाए रखने में पूजा समिति के सदस्य भी सरकार के साथ हैं, लेकिन पूजा में व्यवहारिक तौर पर संशोधन के साथ कुछ कुछ छूट मिलनी चाहिए। पूजा समिति के सदस्यों ने कहा कि शारदीय नवरात्र में धर्मशास्त्र के मुताबिक पूजा अर्चना सनातनी समाज के लोग करते हैं। ऐसे में प्रतिमा स्थापना स्थल पर पंडाल का पट बंद नहीं रखा जा सकता। लिंग परीक्षण करने वाले क्लिनिक की जानकारी देने पर मिलेगा इनाम। रांची उपायुक्त। रांची जिला में प्रसव पूर्व लिंग परीक्षण करने वाले अल्ट्रासाउंड क्लिनिक की जानकारी देने वाले व्यक्ति गर्भवती महिला को पुरस्कृत किया जाएगा। उपायुक्त छवि रंजन ने पीसीपीएनडीटी एक्ट के तहत अल्ट्रासाउंड क्लिनिक की समीक्षा बैठक करते हुए शुक्रवार को ये बातें कही। उपायुक्त ने कहा कि रांची जिला में अगर किसी अल्ट्रासाउंड क्लिनिक में प्रसव से पहले लिंग निर्धारण परीक्षण किया जा रहा है तो इसकी जानकारी जिला प्रशासन को दे। जानकारी देने वाले व्यक्ति, गर्भवती महिला या संस्थान को पीसीपीएनडीटी एक्ट के प्रावधानों के तहत पुरस्कृत किया जाएगा। धन्यवाद। जैसे कि आप जानते हैं, आज पूरे झारखंड में किसान सम्मेलन किया जा रहा है, तो क्या आप भी किसान सम्मेलन में भाग ले रहे हैं या नहीं, हमें कमेंट सेक्शन में अवश्य बताएँ। Thank you. साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें।